BSc agriculture करने के बाद हमारे माइंड में एक बड़ा क्वेश्चन होता है। वो क्वेश्चन क्या होता है कि हमने चार साल की डिग्री प्रोग्राम की है, हमारे अपने सपने हैं, हमारे पेरेंट्स के सपने हैं, कैसे जल्द से जल्द हमारी जॉब लग जाए। वो आपका इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग भी हो सकती है या फिर हम कह सकते हैं कि जो सारे स्टूडेंट्स कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हो सकती है, government job, private job, ultimately settlement. But question यहाँ पे यही आता है कि BSc Agriculture के बाद करें क्या और ऐसा क्या करें कि गवर्नमेंट जॉब बहुत जल्दी लग जाए या फिर ओवरऑल हमारी जॉब जल्दी लग जाए। सो, इस क्वेश्चन को आज हम डिस्कस करेंगे क्योंकि क्या होता है कई बार अनप्लान्ड तरीके से प्रिपरेशन करने या फिर लैक ऑफ प्रॉपर गाइडेंस हम कह सकते हैं स्टूडेंट्स के कई साल इसमें लग जाते हैं। और मैंने ये तक देखा है कि स्टूडेंट्स के BSc Agriculture करने के चार साल बाद तक उन्होंने सिर्फ एक गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन की होती है और अल्टीमेटली वो एग्जाम भी नहीं निकलता। तो मतलब four year of BSc agriculture plus four year of preparation equals to क्या हो जाएगा वो आप अच्छे से समझ सकते हैं। एक साल की प्रिपरेशन करने के बाद एग्जाम निकल जाए तो वो तो बहुत अच्छी कंडीशन है, बट अगर ना निकले तो क्या। इसलिए ये क्वेश्चन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, BSc Agriculture करने के बाद करें क्या। सो, यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है, मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, आप लास्ट में सोच समझ के अपने अकॉर्डिंग जिन भी स्टूडेंट्स को ये जो भी इस स्टेज पे हैं वो डिसाइड कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि BSc Agriculture करने के बाद हमारे पास मेजर तीन ऑप्शन होते क्या हैं। पहला ऑप्शन देखेंगे तो हमारे पास है पोस्ट ग्रेजुएशन का। पोस्ट ग्रेजुएशन भी अगेन दो टाइप से हो सकता है, या तो हम MSc करेंगे या दूसरा हम MBA करेंगे। तो ये दोनों है। अगेन MSc थोड़ा सा रिसर्च टाइप, एकेडमिक्स टाइप हो जाता है, MBA जो हम कह सकते हैं कि वो मैनेजमेंट या फिर मैनेजरियल स्किल से रिलेटेड हो जाता है। हालांकि दोनों के अपने अपने बेनिफिट हैं, उसमें हम किसी को नहीं कह सकते ये ज़्यादा अच्छी डिग्री है कम अच्छी डिग्री है। अगेन दोनों अपनी अपनी जगह प्रॉपर डिग्रीज हैं। सेकेंड ऑप्शन है डायरेक्टली जॉब, और डायरेक्टली अगर आप जॉब करने जाएंगे तो वो प्लेसमेंट होगा और वो Private job होगी। तीसरा ऑप्शन आपके पास कि आप कुछ रुक के कुछ टाइम प्रिपरेशन करें और गवर्नमेंट एग्जामिनेशन को क्रैक करें। ये तीनों मेजर ऑप्शन आपके पास होते हैं। मैंने टेलीग्राम में अभी एक क्विज भी लॉन्च किया था और उसमें जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम वोट्स थे वो इसके लिए थे कि कोई पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं but preparing for the government examination, maximum बच्चे ये कर रहे हैं। और मैंने उसमें एक ऑप्शन भी दिया था not preparing for post graduation direct private job, तो उसको मिनिमम स्टूडेंट्स ने सेलेक्ट किया था। बट एक चीज़ समझिए दोस्तों, गवर्नमेंट सीट्स तो बहुत लिमिटेड होती हैं, चाहे कितने ही साल आप एडिशन करके भी देख लेंगे तब भी वो जॉब की सीट्स वैकेंसीज हैं वो बहुत लिमिटेड रहेंगी। अल्टीमेटली मैक्सिमम स्टूडेंट्स करियर कहाँ बनाते हैं, Private में। मैं ये नहीं कह रहा कि अभी यहाँ पे आपको इन्फ्लुएंस होना है या फिर क्या सोचना है, बट ये चीज़ समझ के ज़रूर रखनी है कि जो कंपटीशन होगा वो तो बहुत डिफिकल्ट होगा ही होगा, बट इस पूरी प्रोसेस में हमारा डिसीजन मेकिंग कैसे सटीक रहे ये थोड़ा सा हमें फोकस करना है। सो, सबसे पहले वाला ऑप्शन देखते हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन। कई सारे स्टूडेंट्स का होता है कि बीएससी के टाइम पे ही सोच लिया, मन बना लिया कि हमें पहले पोस्ट ग्रेजुएशन करना है फिर हम बाकी सारी चीज़ें करेंगे। कुछ स्टूडेंट्स ये करते हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेते हैं, साथ साथ गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर लेंगे या फिर हमारे पास और ऑप्शंस खुल जाएंगे। मैं कहूँ ये बहुत एक अच्छी अपॉर्चुनिटी या फिर एक बहुत अच्छा अगर कोई किसी का ओपिनियन है तो ये बहुत अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि देखिए, अगर आपने BSc Agriculture किया और उसके बाद आप कहते हैं कि मैंने रुक के प्रिपरेशन करता हूँ या करती हूँ, आपने पूरा एक साल दे दिया और प्रिपरेशन की, आउटकम कुछ भी हो सकती है, आपको पता है कि सिलेक्शन हो भी सकता है नहीं भी, सिलेक्शन हो गया वेल एंड गुड, अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो फिर क्या? फिर हमें लगता है हमने इतनी प्रिपरेशन तो कर ली, थोड़ा सा और कर लेते हैं, और एक साल और प्रिपरेशन में जाता है, अगेन आउटकम कुछ भी हो सकती है। अब देखिए यहाँ पे आपके दो साल चले गए बट आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं है। साथ ही साथ एक स्टूडेंट वो भी है जिसने ग्रेजुएशन किया, साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया, MSc या फिर MBA, वो भी आपकी स्टेज में ही है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों student BSc plus two year plus two year, एक के पास MSc है, MBA है, एक के पास कोई डिग्री नहीं है, और दोनों ही एग्जामिनेशन बराबर स्टेज में दे सकते हैं। और अब जिसने MSc किया है उसके पास बड़ा बेनिफिट क्या है कि कोई भी ऐसी वैकेंसी जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड होगा वो उसके लिए एलिजिबल होगा। बट जिस स्टूडेंट ने बहुत अच्छे से कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन की है, हालांकि एग्जाम निकला नहीं, उसके पास वो ऑप्शन हट जाएगा। सिंपल सा एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, यूपीपीएससी में भी एसटीए वाली जो वैकेंसीज आई हैं वहां पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम तो वो पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए ही है। उसमें भी आप देखेंगे पोस्ट ग्रेजुएशन भी जिसका एंटोमोलॉजी या पैथोलॉजी, मतलब हमारा सब्जेक्ट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कि MSc के लिए हम सब्जेक्ट कौन सा चूज करें। पहले तो है कि करना है कि नहीं करना है, करना है तो फिर सब्जेक्ट कौन सा, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऐसा नहीं कि कुछ भी आपने कर दिया, इंटरेस्ट होना चाहिए और जिसमें सबसे अच्छी फ्यूचर अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए। तो इसलिए पोस्ट ग्रेजुएशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बट कई सारे स्टूडेंट का कहना होता है कि सर फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट है या फिर हम नहीं कर सकते, हमें मन लगा के पढ़ाई करनी है, वो भी अगेन अपने आप में ठीक है, बट हमारे माइंड में वो पूरा का पूरा प्लान होना चाहिए कि अगर एक साल हम प्रिपरेशन करेंगे, हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो फिर क्या, दोनों चीज के लिए आपको प्रिपेयर रहना है, है ना। मोटिवेशन होना चाहिए, बट ऐसा भी कुछ भी मोटिवेशन नहीं होना चाहिए बस चले हैं चले हैं चले हैं। ओके, सो ये दोनों चीजें ध्यान रखनी है। अब इसके साथ साथ जो एक और डायलेमा आती है यहाँ पे कि सर पोस्ट ग्रेजुएशन तो करना है बट कौन सा कॉलेज हमें मिले जहां से हम करें और कौन सा सब्जेक्ट। तो इन दोनों चीज के लिए मैं कहूंगा देखिए सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपको interest genetics and plant breeding में है, अगर आपको इंटरेस्ट एग्रोनॉमी में है, अगर आपको इंटरेस्ट प्लांट पैथोलॉजी में है, तो सब्जेक्ट देखिए। कॉलेज मोर और लेस हम कह सकते हैं कि सब लगभग बराबर हो जाते हैं बाद में। और अल्टीमेटली अगर कहीं पे गवर्नमेंट एग्जामिनेशन में आप रिक्रूट कर रिक्रूटमेंट के में नोटिफिकेशन या फिर फॉर्म फिल करते हैं तो वहां पे तो आपको पता है कॉलेज का कोई भी इंपैक्ट नहीं होने वाला है। तो इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी डिग्री होती है। कॉलेज भी डेफिनेटली अच्छा होता है क्योंकि अल्टीमेटली अगर कॉलेज में अच्छी पढ़ाई होती है तभी आपको कोई बेनिफिट होने वाला है, अदरवाइज लॉन्ग टर्म में आप देखेंगे फिर कोई बेनिफिट नहीं होता है। सो, मतलब कहने का मतलब कि जीबी पंत यूनिवर्सिटी, BHU, IARI, हम ये कह सकते हैं कि ठीक है IARI में मिला तो ठीक, नहीं मिला तो ऐसा नहीं कि वहाँ कोई भी सब्जेक्ट ले लिया, आप अच्छा सब्जेक्ट लीजिए और अपना सब्जेक्ट लीजिए, चाहे फिर वो दूसरे स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज में आपको क्यों ना मिल जाए। ओके, सो ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब आते हैं सेकंड ऑप्शन की तरफ, और जो सेकंड ऑप्शन क्या है, डायरेक्ट Private job। ये अगेन एक अच्छा ऑप्शन है और खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जो ये कहते हैं कि सर घर में फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट है तो हमें जॉब करनी है, तो आप डायरेक्टली जॉब कीजिए। और कभी भी जॉब करते समय ना घबराइए मत। होता क्या है, एक मेजोरिटी वाला बात हमारे माइंड में आती है और वो बात हमारे माइंड में क्या आती है, हमें लगता है यार मेजोरिटी बच्चे तो AFO के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और वो अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, मतलब वो बिना कुछ एग्जाम, मतलब बिना जॉब करते हुए, बिना MSc करते हुए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो हम कंपटीशन में उनसे पीछे हो जाएंगे। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता, ये खाली एक मिथ है और ये आप सक्सेस स्टोरीज में देख सकते हैं कि किसने कितना कहाँ से पढ़ा है, क्या पढ़ा है, किसने क्या करा है, क्या नहीं करा है। लोगों ने govrt job के साथ भी एग्जामिनेशन क्लियर किया है, Private job के साथ भी क्लियर किया है, बहुत सारे स्टूडेंट ने फुल टाइम प्रिपेयर करते हुए भी क्लियर नहीं किया है। अगेन सारे टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं। सो अगेन सक्सेस स्टोरी तो जो सामने वाले की है वो तो उसकी स्टोरी, आप अपनी स्टोरी खुद बनाइए और उस पर ध्यान जरूर रखिएगा। सो सेकंड इंपॉर्टेंट क्या है, अगर आप Private job भी कर लेते हैं एग्रीकल्चर से रिलेटेड तो आपके पास आगे बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं। मैंने आपको बताया ना, अगेन चार साल BSc agriculture करने के बाद दो साल अगर आपने जॉब कर ली तो फिर आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है और आप R R B A F O scale two में डायरेक्टली एलिजिबल हैं या अप्लाई कर सकते हैं, जबकि बहुत सारे बच्चे प्रिपरेशन ही करते रह जाते हैं बट वो इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं होते। तो इस बात को समझिए। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ है और जो एक और हम कहते हैं कि काफ़ी सारे स्टूडेंट वही करते हैं, वो क्या करते हैं कि BSc agriculture करने के बाद full time preparation government examination की। थर्ड वाले ऑप्शन में ये बात हमेशा ध्यान में रखिए कि जब आप कहते हैं गवर्नमेंट एग्जाम प्रिपरेशन तो आप अपने पास देखिए कि आप किस एग्जाम की प्रिपरेशन में अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप हंड्रेड परसेंट और सिंगल एग्जामिनेशन टारगेट कर रहे हैं और वो एग्जाम है I B P S A F O। तो फिर मैं नहीं कहूँगा कि ये बहुत बड़ा कोई काम हो रहा है, ये कोई बड़ा काम नहीं हो रहा है। Quants is English agriculture, agriculture आपने पिछले चार साल में पढ़ी है और क्वांट्स इज इंग्लिश जो आप पढ़ सकते हैं, तो इसके लिए इतनी भी कोई बड़ी बड़ी ज़रूरत नहीं है कि पूरा साल आप लगाएं। उसके साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर जॉब, दोनों चीज़ हो सकती है। अगर आपको ये दोनों ही नहीं करना है और फुल टाइम प्रिपरेशन करनी है तो फिर भाई I B P S A F O के साथ I B P S P O, clerk, S B I P O, S B I P O में फिफ्टीन थाउजेंड वैकेंसीज आने वाली हैं, उसकी प्रिपरेशन हो सकती है। नाबार्ड आरबीआई किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन हो सकती है, यूपीएससी में नहीं कहूँगा। यहाँ पे यही चीज़ समझना है कि भाई देखो यूपीएससी की किसी को प्रिपरेशन करनी है ना, वो कहे फुल टाइम प्रिपरेशन करनी है, दिल्ली जाके प्रिपरेशन करनी है, समझ आता है। आईबीपीएस AFO की प्रिपरेशन करनी है, फुल टाइम करनी है और वो भी आप कहते हैं फिर ऑफलाइन कोचिंग दिल्ली में गए, इधर गए उधर गए, उससे कुछ नहीं होने वाला है। भाई आईबीपीएस AFO सिंपल एग्जामिनेशन है, वो होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। उसके लिए देखो यूपीएससी के लिए आपको क्यों टाइम चाहिए, क्योंकि वहां पे जो फेज हुआ है उसमें इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग करनी है, उसके लिए रिक्वायरमेंट है। आपको पता है AFO में तो कांस्टेंट है ना चीजें, आपके पास फिक्स चीजें हैं, क्वांट्स है, रीजनिंग, इंग्लिश, एग्रीकल्चर है, इसी से आएगा, आएगा तो आएगा, आपको आंसर नहीं आएगा तो नहीं आएगा, बात खत्म, ये होने वाली है। और बहुत सारे बच्चों का तीन तीन चार चार साल कोचिंग करने के बाद ऑफलाइन चाहे ऑनलाइन कहीं से भी आप करो नहीं होता है, तो उनसे पूछिए फिर क्यों नहीं होता। सो इसलिए मैं आपको बताऊं कि I B P S A F O simple examination है, ये मान के चलिए और बस प्रिपरेशन करते चलिए। हमारी प्रिपरेशन गड़बड़ाती क्यों है, एक तो हम पहले I B P S A F O को बिल्कुल यूपीएससी के भी ऊपर एग्जामिनेशन समझ लेते हैं और फिर दूसरी उसके बाद प्रिपरेशन हम मार्जिनल करते हैं, मतलब हम ये प्रिपरेशन करते हैं कि भाई चार पांच नंबर ही तो कट ऑफ लानी है, ऐसे कुछ नहीं होता। तो इस चीज़ से अपने आप को दूर रखिए और जो आपको टीचर ऐसा ध्यान, ऐसी बातें बताते हैं कि देखो प्रीलिम्स इंपॉर्टेंट नहीं है, मेंस ही है जो है, तो भाई वो तो मैं आपको बता दूं आपका प्रीलिम्स ही क्लियर नहीं होगा, फिर आप मेंस की नॉलेज रख के क्या कर लोगे, क्या करोगे बताओ उसको लेके। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है भैया I B P S A F O का एग्जामिनेशन है, जिसके ऊपर बहुत सारे एग्जामिनेशन है, है ना, NABARD का एग्जामिनेशन है, स्केल टू एग्जामिनेशन है, डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे एग्जाम्स हैं जो इससे ऊपर ही हैं, और स्टेट गवर्नमेंट की भी अच्छी वैकेंसी जो आती है वो इससे ऊपर ही है। सो आप समझिए कि यूपीएससी वाला स्टूडेंट अगर फुल टाइम एक साल, दो साल, तीन चार साल प्रिपेयर करता है तो समझ आता है, क्योंकि वो आईएएस बनेगा, group A category A level one की जॉब है, यहाँ पे आप आईबीपीएस AFO ही बनेंगे। सो इसलिए ध्यान रखिए, तीनों चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। मेरा मानना यह है कि प्रिपरेशन के साथ साथ AFO निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है, बट उस ऐसा नहीं है कि सब कुछ उसके लिए दाव पे लगाना है, दाव पे कुछ नहीं लगाना है। आप अपनी पोजीशन के लिए, नहीं तो जॉब करनी जॉब कीजिए, दोनों चीज़ों में आपका एक बेटर एक्सपीरियंस होगा, आप एक बेटर मोटिवेटेड होंगे, बेटर पॉजिटिव होंगे, रादर देन उन स्टूडेंट्स के कि जो सिर्फ प्रिपरेशन कर रहे हैं और प्रिपरेशन में भी डर बना के प्रिपरेशन कर रहे हैं। एक स्टूडेंट्स वो होते हैं जो एंजॉय करते हुए प्रिपरेशन करते हैं और वो अपने आप को चैलेंज देते हैं कि भाई ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होना चाहिए कि जो मुझसे ना हो, और मैं AFO ही क्यों, पीओ भी निकलेगा, दूसरा एग्जाम भी निकलेगा। तो उन स्टूडेंट्स की कैटेगरी में आइए और बहुत अच्छे से खुले दिमाग से अपनी प्रिपरेशन कीजिए। और मैं आपको बताऊं आईबीपीएस AFO के लिए तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, इतने सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, आई ixamBee सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है, आप वहां से प्रिपेयर कर सकते हैं। उसके लिए क्या दिल्ली में जाके बैठ के ऑफलाइन प्रिपरेशन करनी है, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपकी ये यंग एज है, इसको बहुत प्रोडक्टिव बनाइए, क्योंकि ये समय वापस नहीं आएगा। मैं मानता हूँ कि लाइब्रेरी में बैठ के, जाके बैठ के पढ़ना इंपॉर्टेंट होता है, बट लाइब्रेरी में पढ़िए, ये नहीं कि बस उसमें BSc Agriculture चार साल की चीज़ें पढ़ना है। उसमें आप समझिए कि MSc अगर आप पढ़ेंगे ना, आपकी बीएससी की चीज़ें भी क्लियर होती है। सो ध्यान रखिए, इस बात को अच्छे से समझिए और अपना ओपिनियन ज़रूर बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं, आप क्या समझते हैं। इन तीनों में से ही आपका कोई एक ओपिनियन होगा, बट वो क्या ओपिनियन है ज़रूर बताइएगा और आपकी क्या राय है। और मैं ये समझता हूँ कि स्वामी विवेकानंद और बाकी जितने भी हमारे मोटिवेशनल स्पीकर या जिनको भी हम अपने गुरु मानते हैं, गौतम बुद्धा हैं, बाकी हैं, आप उनकी जो सोच है, उनके जो विचार हैं, उनको पढ़ते हुए, उनको समझते हुए अपने जीवन की भी एक बेटर राह बनाएंगे। So all the very best, thank you for watching this video and have a great day ahead.